Hi guys, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ Taekook फैनफिक्शन सिंगल फादर। तो चलिए इस कहानी को शुरू करती हूँ। क्या आप लोग को ये स्टोरी पसंद नहीं आ रहे हैं? यार आप लोग वॉच क्यों नहीं कर रहे हो? नोटिफिकेशन नहीं जा रहे या फिर कुछ और, या आप लोग जानबूझकर video व्यू नहीं कर रहे हो? अगर ऐसा है तो क्यों, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ओके? तो मैं इसकी नेक्स्ट पार्ट को शुरू करती हूँ। Jungkook Taehyung को रूम से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं, लेकिन Taehyung है वो रूम से बाहर नहीं निकलना चाहते हैं। वो Jungkook को बोलते हैं, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, मुझे कुछ बात करनी है, मुझे कुछ चाहिए। लेकिन Jungkook Taehyung को बोलते हैं, क्या चाहिए तुम्हें, तुम यहाँ से बाहर निकलो, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता हूँ, तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? लेकिन Taehyung ज़बरदस्ती Jungkook के घर के अंदर आ ही जाते हैं। Jungkook Taehyung को बाहर निकल ही रहते हैं कि अचानक उसके पैर जो है सोफे के साथ टकरा जाता है और वो Taehyung को लेकर सोफे पर गिर जाते हैं। Taehyung और Jungkook के बीच में एक किस हो जाता है, जिससे Jungkook बहुत ही शौक हो जाते हैं और Taehyung भी। दोनों ही एक दूसरे को देखे जा रहे थे। अचानक आईवान आ जाते हैं और बोलते हैं, डैड ये कौन है, आप लोग क्या कर रहे हो? Jungkook तुरंत Taehyung से अलग हो जाते हैं और Taehyung भी उठकर बैठ जाते हैं और बोलते हैं, ये कौन है, ये तो बहुत ही क्यूट है, प्यारा से बच्चे, यहाँ आओ, कौन हो तुम, तुम्हारा नाम क्या है और तुम क्या लगते हो इसके? आयन बोलते हैं, आपने सुना नहीं क्या, मैंने कहा डैड, वो मेरा डैड है, लेकिन आप कौन हो, इससे पहले मैंने आपको कभी नहीं देखा है। Taehyung बोलते हैं, क्या डैड, वो भी तुम्हारा, ये कैसे हो सकता है, तुम तो बिल्कुल भी किसी के फादर नहीं लगते हो, कितना यंग लगते हो, तुम्हें देखा लगता नहीं है कि तुम्हारा कोई सन भी है। एंग्री यंग मैन, मेरी बात सुनो, क्या तुम सच में इसका फादर हो? तो आयन गुस्सा करके बोलते हैं, क्या आपने सुना नहीं, वो मेरा फादर है और मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ, समझे? लेकिन आप कौन हो और हमारे घर क्यों आए हो और आप मेरी डैड से इस तरह से बात क्यों कर रहे हो? Taehyung बोलते हैं, बच्चे सुनो, मैं उसके साथ बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि तुम उसके सन हो। आयन बोलते हैं, हाँ मैं उनका सन हूँ, मैं जियोन Jungkook की एकलौता सन हूँ, मैं जियोन आईवान। बोलते हैं, क्या जियोन Jungkook, तुम्हारे जैसे तुम्हारे नाम भी बहुत अच्छा है, मुझे बहुत अच्छा लगा, लेकिन मुझे इस बात से बिल्कुल अच्छा नहीं लगा कि तुम शादीशुदा हो, ऐसा कैसे हो सकता है, मुझे यकीन नहीं हो रहा है, क्या मैं सपना देख रहा हूँ? आईवान बोलते हैं, आप ऐसे कैसे बोल सकते हो, वो मेरा डैड है, क्या आपको इस बात से खुशी नहीं है? आप यहाँ से अभी चले जाइए, मुझे आपसे बात नहीं करना है। डैड आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो, ये कौन है और यहाँ पर क्या कर रहे हैं? Jungkook बोलते हैं, क्या तुमने सुना नहीं, तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए, मेरे आयन को तुम पसंद नहीं। Taehyung बोलते हैं, क्या प्यारे से बच्चे, मैं तुम्हें पसंद नहीं हूँ? सुनो, मैं तुम लोग को तंग नहीं करूँगा दोबारा से, ओके? लेकिन मुझे तुमसे एक बात करनी है।
तुम सच में उसके सन हो? आयन गुस्सा करते हुए बोलते हैं, अभी निकल जाइए। आपने दोबारा से अगर ये क्वेश्चन किया तो मैं आपके साथ बहुत ही गुस्से से बात करूँगा और ये भी नहीं सोचूंगा कि आप बहुत ही हैंडसम हो, समझे? अगर आपको मेरे मुँह से आपकी तारीफ़ें सुनने हैं तो आपको बहुत ही अच्छे से बात करने होंगे, वरना अभी से यहाँ से चली जाइए। त्यांग बोलते हैं, क्या तुमने क्या कहा, मैं हैंडसम? आयन बोलते हैं, हाँ आप हैंडसम हो, लेकिन आपको मैं नहीं कहूँगा कि आप हैंडसम हो। तो त्यांग मुस्कुराता है और बोलते हैं, तुम बहुत ही इनोसेंट हो, मुझे तुम्हारे साथ बात करने में अच्छा लग रहा है, क्या मैं थोड़ी देर यहाँ पर रुक सकता हूँ? Jungkook बोलते बिल्कुल नहीं, आयन को तुम पसंद नहीं और मुझे भी, जाओ यहाँ से। लेकिन त्यांग बोलते हैं, तुम कितना रूड हो, मैं तुम्हारा नेबर हूँ और तुम्हें मुझे तुम्हारे घर पर बैठाना चाहिए, चाय कॉफ़ी पूछना चाहिए, लेकिन नहीं, तुम मुझे यहाँ से भेज रहे हो। मैं यहाँ से जाऊँगा, लेकिन मुझे कुछ देर आयन के साथ बात करना है। प्लीज़ आयन, तुम तो मुझे यहाँ पर रहने के लिए परमिशन दे दो, तुम्हारे डैड बहुत ही ज़्यादा खड़ूस है। आयन बोलते हैं, आप यहाँ पर रुक सकते हो, लेकिन मुझे आपका नाम नहीं पता है, तो मुझे आपका नाम जानना है। त्यांग बोलते हैं, इतनी सी बात है, मेरा नाम है किम त्योंग और मैं तुमसे मिलकर बहुत खुश हूँ, क्या तुम मुझसे मिलकर खुश नहीं हो? आयन बोलते हैं, हाँ, लेकिन आपने पहले ऐसा क्यों कहा कि मैं उनका सन नहीं लगता हूँ? क्या सच में मैं उनके साथ बिल्कुल भी मैच नहीं करता हूँ क्या? डैड, मैं आप जैसा हैंडसम नहीं हूँ? Jungkook बोलते हैं, किसने कहा? तुम बहुत ही हैंडसम हो, तुम्हारे जितना हैंडसम और कोई हो ही नहीं सकते हैं, मेरा सन हो तुम। त्यांग बोलते हैं, हाँ हाँ अब मुझे यकीन हो चुका है, मैं अभी तो कहूँ तुम्हारे जैसा ही शक्ल है उसका, लेकिन तुम्हारे डैड इतना यंग है ना कि मुझे भरोसा नहीं हो रहा था, सॉरी मुझे माफ़ कर दो। आयन बोलते हैं, हाँ ठीक है, मेरे डैड है ही इतना हैंडसम, किसी को भी यकीन नहीं होगा कि उनके पाँच साल के एक सन भी है, लेकिन कोई बात नहीं, इस बार के लिए मैं आपको माफ़ कर देता हूँ। त्यांग बोलते हैं, वेरी गुड और थैंक यू, सॉरी भी कि मैंने तुम दोनों पर शक किया, लेकिन मुझे इतना बताओ Jungkook, तुम्हारा नाम जियोन Jungkook ही है ना, तो तुम्हारा पार्टनर कहाँ है? और आयन, तुम कैसे अपने डैड के साथ ही रहते हो, क्योंकि यहाँ पर और कोई नहीं दिख रहा है मुझे। आयन बोलते हैं, डैड। आयन बहुत ही सैड होकर Jungkook को देख रहा था। Jungkook आयन को अपनी गोद में उठा लेते हैं और उसकी फोरहेड पे किस करते हैं और बोलते हैं, जाओ जाकर फ्रेश हो जाओ, और हाँ तुम्हें बाहर आने की ज़रूरत नहीं, मैं उसको अभी यहाँ से भगाता हूँ, हम दोनों को किसी और की ज़रूरत नहीं है। आयन यहाँ से चले जाते हैं। त्यांग बोलते हैं, सॉरी लेकिन मैंने कुछ गलत कह दिया है क्या, और तुम मुझे यहाँ से भगाना क्यों चाहते हो? मैंने ऐसा क्या कर दिया है और तुम्हारे साथ मेरा दुश्मनी क्या है? जब से तुम मुझसे मिले हो तुमने मुझसे एक बार भी अच्छी तरह से बात भी नहीं किया और तुमने अपना नाम भी नहीं बताया था, आखिर मुझसे गलती क्या हो गया है? मैंने जानबूझकर कुछ नहीं किया है, जितने बार भी हम लोग टकराए हैं एक दूसरे की गलती से टकराए हैं और तुम सिर्फ मुझ पर गुस्सा कर रहे हो। मैं ही हूँ जो तुम्हारे साथ बहुत ही काइंडली बात कर रहा हूँ।
Jungkook बोलते हैं, तुम्हें किसने कहा मुझसे इतना काइंडली बात करने के लिए? जाओ यहाँ से, मुझे तुमसे बात नहीं करनी है। और सुनो एक बात, तुम्हें बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है ना कि एक बच्चे के सामने किसी और इंसान के बारे में पूछने से पहले थोड़ा सा सोच लेना चाहिए। यहाँ पर अगर कोई और नहीं दिख रहा है, इसका मतलब मैं और मेरा सन यहाँ पर रहते हैं और कोई नहीं रहते हैं, इसलिए तुम्हें कुछ और पूछने से पहले एक बार सोच लेना चाहिए था। त्यांग Jungkook को ही घूरे जा रहा था। वो Jungkook को देखते बोलते हैं, तुम कितने प्यार से बात कर रहे हो, मुझे तो तुम्हारी बात सुनकर ही बहुत अच्छा लग रहा है। तुम मुझे डांट रहे हो या फिर कुछ और, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तुम मुझसे बात कर रहे हो यही मेरे लिए काफ़ी है। Jungkook बोलते हैं, तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं है ना, मैं तुमसे कितना रूडली बात कर रहा हूँ। तुम्हारी जगह पर अगर मैं होता तो कब का यहाँ से जा चुका होता, लेकिन तुम अभी भी यहाँ पर ही हो, जाओ यहाँ से। त्यांग बोलते हैं, ऐसे क्यों कर रहे हो? सॉरी, मैंने सोचा भी नहीं था कि तुम्हारे पार्टनर इतनी जल्दी ही। इससे पहले कि त्यांग और कुछ बोलते हैं, Jungkook त्यांग के होठों पर फिंगर रख देते हैं और उसको दीवार के साथ पुश कर देते हैं और बोलते हैं, इससे आगे और कुछ मत बोलना, तुम ज़्यादा बात करते हो, तुम्हारे लिए यही अच्छा होगा कि तुम यहाँ से चले जाओ। त्यांग बोलते हैं, अब मैंने क्या कर दिया है? क्या मैंने दोबारा से कोई गलत बात बोल दिया है क्या? तुम्हारे पार्टनर इस दुनिया में नहीं है, मैंने गलत क्या कह दिया? कुछ देर पहले तो तुमने कहा था ना कि आयाना तुम यहाँ पर रहते हो, मैंने कुछ और ही। Jungkook बोलते हैं, चुप हो जाओ, तुम और कुछ मत कहना, मैं तुम्हारे मुँह से और कुछ नहीं सुनना चाहता हूँ, वो मरे नहीं है, ठीक है? त्यांग बोलते हैं, क्या वो जिंदा है? तो फिर वो यहाँ पर क्यों नहीं है? Jungkook बोलते हैं, तुम्हें इतने सब जानने की ज़रूरत नहीं है, तुम जा सकते हो। त्यांग बोलते हैं, हाँ मैं चला जाता हूँ, लेकिन तुम गुस्सा मत करो, मुझे ऐसे ही तुम दोनों से बात करने में अच्छा लग रहा था, खास करके आयवन के साथ। आयवन बहुत ही इनोसेंट है, मैं कभी भी उसके साथ मिलने के लिए आ सकता हूँ क्या? Jungkook बोलते हैं, नहीं बिल्कुल नहीं, तुम दोबारा से अपनी शक्ल मुझे और मेरे आयवन को मत दिखाना। त्यांग बोलते हैं, तुम कितना रूड बन रहे हो, मुझे बहुत ही बुरा लग रहा है कि तुम मुझसे इतना रूडली बात कर रहे हो, लेकिन फिर भी मैं दोबारा तुम्हारे घर आऊँगा और तुम्हें परेशान करूँगा। ये बोलते हुए त्यांग यहाँ से चले जाते हैं। Jungkook त्यांग को पीछे से देख रहा था। Jungkook के आंखों में आंसू थे। वो दरवाज़ा बंद करते हैं, अपनी आंखों को मोचते हुए। त्यांग पीछे मुड़कर देखते हैं कि Jungkook दरवाज़ा बंद कर दिया है। त्यांग को बहुत बुरा लगा कि वो कैसा है, उसके साथ कितना रूडली बात किया। और यहाँ पर योंगी त्यांग को कॉल करके बोलते हैं, क्या कर रहे हो तुम? त्यांग, क्या तुम्हें घर पसंद आए? क्या अच्छा है रूम? त्यांग बोलते हैं, हाँ बहुत अच्छा है, मुझे बहुत पसंद आया, लेकिन वो थोड़ा सा सैड लग रहे थे। योंगी बोलते हैं, अगर इतना अच्छा लगा तो तुम्हारे बॉयज़ को क्या हुआ, बहुत ही सैड लग रहे हो, कुछ हुआ है क्या? त्यांग बोलते हैं, नहीं कुछ नहीं हुआ। योंगी बोलते हैं, कुछ तो हुआ है, क्या हुआ है मुझे बताओ। त्यांग बोलते हैं, वो मेरे पास वाले कमरे में जो रहते हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा योंगी बोलते हैं क्या उसने कुछ किया क्या? कौन है और वो तुम्हारे साथ क्या किया, मुझे अभी बताओ। त्यांग बोलते हैं कुछ नहीं, कुछ नहीं किया है उसने, लेकिन उस रूम में एक बच्चा रहता है अपने सिंगल फादर के साथ और मुझे उस बच्चे के साथ बात करने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वो उसके डैड जो है वो नहीं चाहते हैं कि मैं उसके साथ बात करूं। योंगी बोलते हैं अगर वो नहीं चाहते हैं तो तुम्हें नहीं जाना चाहिए। त्यांग तुम मेरी बातों का जवाब क्यों नहीं दे रहे हो? क्या तुम मेरी बातों को सुन रहे हो? त्यांग बोलते हैं हाँ मैं सुन रहा हूँ। योंगी मैं अभी कॉल रखता हूँ, मुझे फ्रेश होना है, मैं बहुत ही टायर्ड लग रहा है मुझे। ठीक है मैं बाद में कॉल कर लूँगा तुम्हें। योंगी बोलते हैं हाँ ठीक है, लेकिन अपना ध्यान रखना और अगर तुम्हें इस रूम में रहने में तकलीफ़ होती है तो तुम मेरे पास आ सकते हो, मैं तुम्हारे लिए हमेशा मेरे दरवाज़ा खुला रखूँगा, ठीक है। त्यांग बोलते हैं हाँ मैं जानता हूँ, तुम मेरे लिए इतना फिक्र मत करो और अपने काम पे ध्यान दो, तुम्हें बहुत अच्छा सा बिजनेसमैन बनना है और मैं जानता हूँ तुम बहुत ही अच्छा बिजनेसमैन हो। Yoongi I am proud of you. Yoongi बोलते हैं क्या कहा तुमने? तुम्हारे मुंह से इस बात को सुनने के लिए मैं कितने दिनों से इंतज़ार कर रहा था, मुझे बहुत अच्छा लगा। त्यांग मैं तुम्हें बहुत ही मिस कर रहा हूँ, तुमने मुझे यहाँ पर छोड़कर क्यों चले गए? त्यांग बोलते हैं हाँ मैं भी तुम्हें मिस कर रहा हूँ, लेकिन क्या करूँ, मुझे शिफ्ट होना ही था, चलो रखता हूँ। इसके बाद फ़ोन रख देते हैं। योंगी त्यांग के बारे में सोच रहा था कि पता नहीं त्यांग को शायद कुछ प्रॉब्लम हो रहा है और त्यांग उस प्रॉब्लम को योंगी के साथ शेयर नहीं करना चाहता है क्योंकि त्यांग को लगता है योंगी उसके लिए परेशान हो जाएगा। योंगी सिर्फ त्यांग के ही बारे में सोचे जा रहा था कि वो ऐसा क्या करे जिससे त्यांग अब अच्छे से रह सके और वो खुश रह सके। तो वे त्यांग यहाँ पर Jungkook के बारे में सोच रहा था कि Jungkook उसके साथ इस तरह से बात क्यों करता है और वो कितना रूड है। उसका दिल ही टूट गया जैसे उसको पता चला कि Jungkook मैरिड है। उसको बहुत बुरा लग रहा था। त्यांग खुद को ही क्वेश्चन करते हैं कि मुझे इतना बुरा क्यों लग रहा है, अगर वो मैरिड है तो मुझे क्या, मैं तो उसे अभी अभी मिला हूँ ना, लेकिन मुझे इतना बुरा कैसे फील हो सकता है। और मुझे आइवन के साथ बात करने में इतना अच्छा लग रहा था कि क्या कहो, लेकिन आइवन मुझे शायद पसंद नहीं करता है, पता नहीं क्यों। लेकिन आइवन भी अब उसके डैड जैसे ही हैंडसम है और मुझे उसके साथ बात करने में बहुत अच्छा लगता है। चलो कोई बात नहीं, उसने मुझसे इतना रूडली बात किया है तो क्या हुआ, मैं तो उसके बेटे के साथ बात कर सकता हूँ ना, वो तो छोटा बच्चा है, उसके साथ क्या नाराज़गी। लेकिन मैं Jungkook से बहुत नाराज़ हूँ और उसको मुझसे माफ़ी मांगना चाहिए, लेकिन मैं जानता हूँ वो ऐसा नहीं करेगा। मुझे ही कुछ ऐसा करना होगा ताकि वो मुझसे माफ़ी मांगे।
ये बोलते हैं त्यांग थोड़ा सा मुस्कुराता है और वो सो जाते हैं। शाम के टाइम पे Jungkook घर वापस आ गए हैं। वो कुछ ऑफिस के काम कर रहे थे अपने फ़ोन पर। आयन Jungkook को बोलते हैं, डैड क्या आप काम कर रहे हो? Jungkook बोलते हैं, हाँ मुझे काम है, लेकिन क्यों, तुम कुछ कहना चाहते हो? आयन बोलते हैं, हाँ मुझे आपके साथ गेम खेलना था। Jungkook बोलते हैं, क्या कुछ देर बाद खेल सकते हैं, क्योंकि मुझे अभी थोड़ा सा काम है, मैं काम निपटा कर तुम्हारे साथ गेम खेलूँगा, ओके? तुम कुछ देर मेरे लिए इंतज़ार करो, तब तक तुम कंटिन्यू करो, मैं अभी आता हूँ। आयन बोलते हैं, हाँ ठीक है। लेकिन Jungkook बहुत देर तक काम कर रहे थे, उसका काम ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। आयन बहुत ही बोर फील कर रहा था। और यहाँ पर त्यांग कॉलिंग बेल बजाता है। आयन दरवाजे के सामने चले जाते हैं और बोलते हैं, डैड शायद कोई आया है, क्या मैं दरवाज़ा खोल दूँ? Jungkook आयन की बिना बात सुने ही वो अपना सर हिलाता है, जिससे आयन दरवाज़ा खोलते हैं और त्यांग घर के अंदर आ जाते हैं और आयन को गोद में उठा लेते हैं। आयन बोलते हैं, आप दोबारा से आ गए हो, डैड को अगर पता चल गया डैड बहुत गुस्सा करेगा, आप यहाँ पर क्यों आए हो? त्यांग बोलते हैं, सॉरी मैंने उस टाइम पर तुमसे इतनी रूडली बात किया कि मैंने ऐसा कहा, तुम्हें किसी भी बात का बुरा नहीं लगना चाहिए ना, तुम बहुत ही प्यारे हो, मैं तुम्हें दुख नहीं पहुंचाना चाहता हूँ, क्या तुम मुझसे दोस्ती करना चाहोगे? आयन बोलते हैं, लेकिन मैं आपसे दोस्ती क्यों करूँ, आप मुझसे बहुत बड़े हो, आप मेरी उम्र के नहीं हो, मैं पाँच साल का हूँ और आप? त्यांग बोलते हैं, मैं मैं तो पाँच साल का नहीं हूँ, मैं तुमसे बहुत बड़ा हूँ। आयन बोलते हैं, तो फिर हमारी दोस्ती नहीं हो सकता है, आप मुझसे बहुत बड़े हो ना इसलिए। त्यांग बोलते हैं, किसने कहा दोस्ती किसी के साथ भी कर सकते हो, दोस्ती में उम्र नहीं देखे जाते हैं, और तुम जब मेरे साथ गेम खेलोगे ना तुम्हें पता ही नहीं चलेगा कि मैं तुमसे इतना बड़ा हूँ। आयन बोलते हैं, क्या सच बोल रहे हो आप? त्यांग बोलते हैं, हाँ बिल्कुल, तुम एक बार मेरे साथ गेम खेलकर ट्राई तो कर लो, तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा, बहुत मज़ा आएगा देखना, मैं तुम्हारे डैड से भी ज़्यादा अच्छे से तुम्हारे साथ गेम खेलूँगा। आयवन खुश हो जाते हैं और त्यांग को अपने साथ उसके रूम में लेकर जाते हैं। वो दोनों बहुत ही मस्ती कर रहे थे, बहुत देर तक गेम्स खेल रहे थे। अचानक Jungkook अपना काम ख़त्म कर लेते हैं और वो सुनते हैं कि आयवन बहुत ही ज़्यादा खुश है, वो मुस्कुरा रहे हैं, जोर जोर से हंस रहे थे। Jungkook तुरंत आयवन के रूम में जाते हैं कि वो किसके साथ बात कर रहे हैं, वो तो अकेला है ना। Jungkook जाकर देखते हैं कि त्यांग उसके साथ गेम खेल रहे हैं और वो दोनों साथ में बहुत ज़्यादा घुल मिल चुके हैं, इतना खुश लग रहे थे। Jungkook गुस्सा करके बोलते हैं, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, अभी घर से बाहर निकल जाओ और तुम्हें यहाँ पर नहीं आना चाहिए, मैंने तुमसे मना भी किया था। त्यांग बोलते हैं, वो मैं आयन की परमिशन से यहाँ पर आया हूँ और अब से हम दोनों दोस्त हैं, तो तुम हमारे बीच में नहीं आ सकते हो, समझे? मैंने पता कर लिया है कि तुम सिंगल फादर हो और तुम्हारा कोई पार्टनर भी नहीं है, और मैं आपसे आयन के साथ दोस्त भी बन गया हूँ, तो मैं यहाँ पर आ सकता हूँ। तुम्हारे पार्टनर को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा मेरे यहाँ पर आने से, समझे? Jungkook बोलते हैं तुम्हें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि मेरा पार्टनर है या नहीं, तुम यहाँ पर नहीं आ सकते हो, ये सबसे बड़ी बात है, जाओ यहाँ से। उसकी हैंड पकड़ के बाहर देने की कोशिश करते हैं, लेकिन आयन Jungkook की हैंड पकड़ लेते हुए बोलते हैं डैड प्लीज़ ऐसा मत करिए, क्योंकि मुझे ये बहुत पसंद है और आपसे हम दोनों दोस्त भी हैं, तो मैं अपने दोस्त को आपको बाहर निकलने नहीं दूंगा, क्योंकि आपसे वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है और मैं उनके साथ बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। प्लीज़ डैड ऐसा मत करिए ना मेरी खुशी के लिए। Jungkook आयन का कुछ नहीं कह पाता है क्योंकि Jungkook को आयन बहुत ही रिक्वेस्ट कर रहा था Taehyung को यहाँ पर रहने के लिए। Taehyung खुश हो जाते हैं और आयन की फोरहेड पे किस करते हैं और बोलते हैं शुक्रिया तुम्हारा कि तुमने मेरे साथ दोस्ती किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, तुम बहुत अच्छे हो, मैं तुम्हें इसके लिए गिफ्ट दूंगा, ओके? आयन बोलते हैं क्या गिफ्ट? Jungkook बोलते हैं कोई गिफ्ट की ज़रूरत नहीं, वो तुमसे कोई गिफ्ट नहीं लेगा। Taehyung बोलते हैं तुम क्यों मना कर रहे हो, मैं उसका दोस्त हूँ, मैं उसको गिफ्ट दे सकता हूँ। Jungkook गुस्से में था, Taehyung उसको गुस्से में देखते हुए उसको फ्लाइंग किस करते हैं, जिसे देखकर Jungkook शॉक हो जाता है। सो नेक्स्ट पार्ट के लिए इंतज़ार करना और पसंद आ रहे हो तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना और सब्सक्राइब कर देना।